आज विश्व ozone दिवस है। हर साल 16 सितंबर को वर्ल्ड ozone दिवस मनाया जाता है और लोगों को सचेत किया जाता है कि ozone परत को कैसे संरक्षण किया जा सकता है। इस दिन लोगों को ozone परत के प्रति जागरूक किया जाता है। हमें ये समझना होगा कि जितना जरूरी मानव शरीर के लिए आम्लजन की है, उतनी ही जरूरी ozone परत भी है। सूरज से निकलने वाली यूवी किरणों का पृथ्वी पर रहने वाले जीव जंतुओं और वनस्पतियों पर बुरा प्रभाव पड़ सकता है। इससे त्वचा का कैंसर, मोतियाबिंद और समुद्री जीवन के नुकसान का खतरा पैदा हो सकता है। ozone परत सूर्य से आने वाली यूवी रेडिएशन को धरती पर आने से रोकती है, इसीलिए इसकी सुरक्षा बहुत जरूरी है। बात ozone दिवस के इतिहास की करें तो 19 दिसंबर 1964 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने ozone परत के संरक्षण के लिए 16 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय ozone दिवस मनाने की घोषणा की। यही नहीं, संयुक्त राष्ट्र और 45 अन्य देशों ने ozone परत को खत्म करने वाले पदार्थों पर मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर 16 सितंबर 1987 को हस्ताक्षर किए थे। इसके बाद पहली बार 16 सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे को विश्व ozone दिवस मनाया गया और इसके बाद से हर साल ये दिन मनाया जाता है। बता दें कि आम्लजन के तीन अणु मिलकर ozone का निर्माण करते हैं, या फिर कह सकते हैं कि ozone परत का एक अणु ऑक्सीजन के तीन अणुओं के जुड़ने से बनता है। ये हल्के नीले रंग की होती हैं। आपको बता दें कि ozone की परत धरती से 10 किलोमीटर की ऊंचाई पर शुरू हो जाती है और 50 किलोमीटर ऊपर तक मौजूद रहती है। चलो हम सब मिलकर प्रदूषण को कम करते हैं और ozone परत की संरक्षण करते हैं। सभी दर्शकों को विश्व ozone दिवस की शुभकामनाएं। वीडियो को शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।